नमस्कार, Chanakya IAS Academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। संपादकीय से संबंधित इस वीडियो की शुरुआत करते हैं इस प्रश्न से। प्रश्न है कि कर्मकारों के लिए निर्वाह मजदूरी निम्न में से किस अनुच्छेद से संबंधित है? चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए अनुच्छेद 21, ऑप्शन बी अनुच्छेद 24, ऑप्शन सी अनुच्छेद 43 और ऑप्शन डी अनुच्छेद 43 बी। कमेंट सेक्शन में आपके जवाब का इंतजार रहेगा। एडिटोरियल से संबंधित आज के इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं द हिंदू में पब्लिश एक आर्टिकल जिसका शीर्षक है a duet for India's urban women. यह आर्टिकल जीएस पेपर थर्ड में शामिल विषय भारतीय अर्थव्यवस्था तथा रोजगार से संबंधित विषय के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। चलिए देखते हैं विस्तार के साथ इस आर्टिकल को। इस आर्टिकल का आधार है शहरी रोजगार गारंटी, खासकर महिलाओं के संदर्भ में। अब हमें यह पता है कि कोविड 19 संकट ने शहरी गरीब के समक्ष दयनीय स्थिति उत्पन्न कर दी। वह इस प्रकार से कि मार्च महीने में जब ऐसा लगा कि कोविड या कोरोना महामारी के संक्रमण का खतरा है तो संपूर्ण देश में लॉकडाउन की घोषणा कर दी गई। इस लॉकडाउन के कारण ज्यादातर फैक्ट्रियां बंद हो गई। फैक्ट्रियों के बंद होने के कारण एकाएक मजदूरों के समक्ष रोजगार की समस्या उत्पन्न हुई। रोजगार की इस समस्या के कारण ये मजदूर अपने गांव या अपने शहर की ओर वापस जाने को मजबूर हुए और यह जो घटना घटी उसे नाम दिया गया रिवर्स माइग्रेशन का। तो रिवर्स माइग्रेशन की जो स्थिति देश के समक्ष उपस्थित हुई उसने शहरी गरीबों की दयनीय स्थिति को सामने ला दिया। अब यह सही है कि रोजगार को शुरू करने और रोजगार से संबंधित अवसरों को प्राप्त करने में शहरी गरीबों की स्थिति ग्रामीण गरीबों की तुलना में कम और सुरक्षित है, खासकर तब जबकि ये शहरी गरीब रिक्शा चलाते हों या ठेलों पर सामान बेचते हों। इसके बावजूद शहरी गरीबों के समक्ष कठिन जोखिम उपस्थित है। व्यक्तिगत स्तर पर अगर जोखिम की बात करें तो बीमारी और रोजगार की समस्या, और सामूहिक स्तर पर अगर जोखिम की बात करें तो बाढ़, चक्रवात और वित्तीय संकट की स्थिति। इसलिए शहरी क्षेत्र में बेहतर सामाजिक सुरक्षा की आवश्यकता है, खासकर शहरी गरीबों के लिए। ठीक है, शहरी झुग्गी में अगर सार्वजनिक वितरण प्रणाली का सार्वभौमिकरण कर दिया जाए तो यह एक अच्छा कदम होगा, परंतु यह ज्यादा कारगर नहीं होगा।
तो दूसरा कार्य जो ज्यादा कारगर हो सकता है वह है रोजगार आधारित समर्थन। इससे दो लाभ होंगे। पहला तो यह कि यह सभी के लिए रोजगार के अवसर उत्पन्न करेगा, खासकर शहरी गरीबों के लिए, और दूसरा कि रोजगार आधारित समर्थन मूल्यवान परिसंपत्तियों और सेवाओं का सृजन करने में भी सक्षम होगा। इसी को देखते हुए, जैसा कि लेखक कहते हैं, एक साधारण प्रस्ताव प्रस्तुत किया गया। इस प्रस्ताव को प्रस्तुत करने का कारण क्या है वह देखिए कि हाल के महीनों में, खासकर कोरोना के इस समय में, शहरी रोजगार गारंटी अधिनियम की चर्चा जोरों पर है। हालांकि इस अधिनियम के प्रावधान स्पष्ट नहीं है, परंतु यह राष्ट्रीय शहरी रोजगार गारंटी से संबंधित एक आशा को जगाता है। तो इसी चर्चा के मध्य में एक साधारण प्रस्ताव आया जो संबंधित है डुएट से। डुएट यानी कि decentralise urban employment and training, और यह डुएट शहरी रोजगार योजना से संबंधित है। इसके अंतर्गत निम्न कार्य हो सकते हैं। देखिए क्या, इसमें जॉब स्टाम्प्स को जारी किया जाएगा। इसकी विशेषता यह होगी कि यह मजदूरों को न्यूनतम मजदूरी के साथ एक दिन का काम देगा। यह जॉब स्टाम्प्स जारी किया जाएगा केंद्र, राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों की सरकारों के द्वारा, और इसके माध्यम से सार्वजनिक संस्थाएं जैसे कि विश्वविद्यालय, स्कूल, अस्पताल आदि मजदूरों को कार्य पर रखेंगे। श्रमिकों की मजदूरी का भुगतान सरकार के द्वारा सीधे मजदूरों के खातों या अकाउंट में फंड ट्रांसफर कर किया जाएगा और इसमें स्वतंत्र प्लेसमेंट एजेंसी को शामिल किया जा सकता है जो सार्वजनिक संस्थाओं एवं श्रमिकों के बीच मध्यस्थ का कार्य करेगा। अब सवाल यह है कि जॉब स्टाम्प्स के क्या लाभ हो सकते हैं? तो यह नए रोजगार सृजकों का सृजन करेगा, जिसमें पब्लिक वर्क जैसे कि भवन निर्माण, मरम्मत, सड़क, फुटपाथ निर्माण आदि, या ग्रीन जॉब्स जैसे कि शहर के पार्क या वनों की देखभाल को शामिल किया जा सकेगा। और यह मजदूरों के समक्ष भी रोजगार के नए अवसरों का सृजन होगा और इसमें मजदूरों के लिए न्यूनतम मजदूरी की गारंटी भी होगी। इसमें एक बात और यह करनी होगी कि इसमें कुशल कारीगर शामिल हो, इसकी व्यवस्था की जाए। इसका लाभ यह होगा कि नए कारीगरों को अप्रत्यक्ष रूप से प्रशिक्षण की प्राप्ति होगी। हाँ, इसमें करना बस यह होगा कि कुशल कारीगरों की मजदूरी दर से संबंधित एक अलग मापदंड को अपनाना पड़ेगा। अब हम बात करते हैं डुएट एवं महिला रोजगार। तो लेखक का यह कहना है कि डुएट के अंतर्गत महिला रोजगार को प्राथमिकता दी जाए, एमजी नरेगा की तरह नहीं, जहां पर कि कुल रोजगार सृजन का एक तिहाई महिलाओं के लिए सुरक्षित रखा गया है। इसमें महिलाओं की प्राथमिकता ऐसी हो, जितनी भी महिला मजदूर उपलब्ध हो उसमें से ज्यादातर को कार्य मिले। दूसरे रूप में महिलाएं या तो प्लेसमेंट एजेंसी चलाएं या पूरे कार्यक्रम का संचालन करें।
महिला भागीदारी में वृद्धि हो, इसके लिए ज्यादातर कार्य की जो प्रकृति है वह पार्ट टाइम बेसिस हो। पार्ट टाइम बेसिस का मतलब यहां पर है कि प्रतिदिन चार घंटे का कार्य। पार्ट टाइम ऑप्शन शहरी महिलाओं के लिए काफी आकर्षक होगा। वह इसलिए क्योंकि रोजगार की पूर्णकालिक प्रवृत्ति महिलाओं के अनुकूल नहीं होती है, खासकर तब जबकि उनके बच्चे छोटे होते हैं। जबकि रोजगार का पार्ट टाइम ऑप्शन अगर उनके समक्ष रखा जाएगा तो ना केवल महिलाओं की आर्थिक आत्मनिर्भरता उससे बढ़ेगी, बल्कि महिलाओं की कुशलता में भी वृद्धि होगी। और हमें यह पता है कि महिलाओं की पुरुष पर आर्थिक निर्भरता के कारण ही लैंगिक असमानता बढ़ती है और महिलाओं के विरुद्ध शोषण की घटना होती है। महिलाओं को प्राथमिकता देने से दो लाभ की प्राप्ति होगी। पहला तो यह कि डुएट का जो उद्देश्य है सेल्फ टारगेटिंग का, उसको मजबूती मिलेगी। सेल्फ टारगेटिंग का यहां पर मतलब है कि रोजगार के ऐसे अवसरों का सृजन होगा जो सभी के लिए अनुकूल हो, खासकर उनके लिए जिनके लिए यह बनाया गया है। और दूसरा कि इससे महिलाओं के श्रम बल में भागीदारी भी बढ़ेगी। इसका अर्थ है कि श्रम बल में महिला भागीदारी को प्रोत्साहित किया जाएगा, क्योंकि हमें यह पता है कि वैश्विक स्तर पर भारत उन देशों की सूची में शामिल है जहां पर महिला श्रम बल भागीदारी की दर निम्न है। 2019 ईस्वी के नेशनल सैंपल सर्वे डेटा के अनुसार 15 से उनसठ वर्ष की आयु वर्ग की शहरी महिलाओं का 20% औसतन एक दिन ही रोजगार एवं उससे संबंधित क्रियाकलाप में शामिल होती है। और यह स्थिति केवल महिलाओं के लिए नकारात्मक नहीं है, बल्कि संपूर्ण समाज को इससे नुकसान है, क्योंकि इससे समाज की न केवल उत्पादकता में गिरावट होती है, बल्कि आधी आबादी की सृजनात्मक क्षमता भी प्रभावित होती है। यह यह भी उल्लेखनीय है कि महिला को प्राथमिकता प्रदान करने से योजना से संबंधित भ्रष्टाचार में भी कमी होगी, क्योंकि अगर मजदूरी सीधे मजदूरों के अकाउंट में दी जाती है तो संभावना इस बात की होगी कि मजदूरों की नाम की सूची में कुछ नकली या डमी नाम भी हो। और यह माना जाता है कि नैतिक रूप से महिलाएं पुरुषों की तुलना में कम भ्रष्ट होती हैं। अब हम बात करते हैं सर्विस वॉचर की। सर्विस वॉचर यूरोपीय देशों में काफी प्रचलित है और इसका उपयोग वहां के घरों में किया जाता है। यह वॉचर खाना बनाने और सफाई संबंधी कार्य से संबंधित है। इसके अंतर्गत घर सर्विस वॉचर के माध्यम से लोगों को कार्य पर रखते हैं और यह कार्य, जैसा कि हम पहले जान चुके हैं, खाना बनाने और सफाई से संबंधित है। और इसमें घरों के द्वारा इन मजदूरों या श्रमिकों को जो भुगतान किया जाता है, उस प्रत्येक भुगतान पर सरकार उन्हें सब्सिडी देती है।
निष्कर्ष रूप में हम यहां पर यह बात कर सकते हैं कि जॉब स्टाम्प का प्रयोग किस प्रकार होगा, इसका क्या परिणाम होगा और यह कितना कारगर होगा, यह तो इसे लागू करने के बाद ही पता चलेगा। लागू किस रूप में करें तो इसके लिए यह आवश्यक है कि इसकी शुरुआत पायलट योजना के रूप में की जाए, जिसमें चुने हुए जिलों और नगर पालिकाओं में इसे लागू किया जाए और फिर एक समय के पश्चात पायलट योजना के परिणामों की समीक्षा की जाए और समीक्षा करने के उपरांत अगर लगता है कि जिस स्वरूप में इसे चलाया गया था अगर उसमें सुधार की जरूरत है तो उसमें सुधार भी की जाए। तो इस प्रकार हमने इस आलेख के माध्यम से शहरों में रहने वाले गरीबों के लिए रोजगार के बेहतर विकल्प क्या हो, इस पर हमने चर्चा की। यह रहा इससे संबंधित प्रश्न कि शहरी क्षेत्र में रोजगार की गारंटी किस प्रकार दी जा सकती है, किसी एक उपाय के पक्ष में अपना तर्क प्रस्तुत करें। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं विराम देते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.